नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं हिजाब केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की दो जजों की बेंच में था, जो कि कर्नाटका हाई कोर्ट का जो जजमेंट आया था जिसमें ये कहा था कि हिजाब वैन वैलिड है और किसी भी स्कूल में यूनिफॉर्म पहनी जानी चाहिए, यूनिफॉर्म के आधार पर ही चलना चाहिए, कि स्कूल में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, स्कूल में कोई रिलीजियस आइडेंटिफिकेशन नहीं होना चाहिए। स्कूल एक प्लेस है, भारत सेकुलर देश है, सेकुलर देश में सरकारी स्कूल और स्कूल सेकुलर होते हैं, स्कूलों की कोई अपनी रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं होती, इसलिए स्कूलों में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, स्कूल में किसी प्रकार की पहचान नहीं होनी चाहिए। कर्नाटक हाई कोर्ट के जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में कुछ तो अपीलें आई जो वहाँ पार्टी थे, इसके अलावा यहाँ तो हम जानते ही हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इंटरवेंशन करने के लिए बहुत सारे राजनेता, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ इंटरवेंशन करने के लिए परेशान रहती हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटीशनें भी कई आ गई। ऐसी कुछ पिटीशनें बारह, पंद्रह, सोलह जो भी होंगी, वो पिटीशनें इकट्ठी हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई शुरू की। दो जजों की bench Hon'ble Justice Hemant Gupta और Hon'ble Justice Sudhanshu dhulia, इन दो जजों की बेंच में पड़ी। जिस समय हिजाब की सुनवाई चल रही थी, बड़ी सुनवाई चल रही थी, उन सुनवाई के दौरान जजेस ने अपनी बात भी कही। जजेस पूछते समय ये पूछते रहे, खासतौर से Hon'ble Justice Sudhanshu dhulia ये कहते रहे, क्या हमको हमारी अदालत में कोई भी जीन्स पहन कर आएगा, किसी भी प्रकार के वस्त्र होंगे, या फिर हमारी अदालत में अब यूनिफॉर्म पहन कर आया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर यूनि राइट टू ड्रेस यानी कि अपनी पसंद की ड्रेस पहनना फंडामेंटल राइट है, तो राइट टू अनड्रेस भी फंडामेंटल राइट होगा। ऐसे बहुत सारे आर्गूमेंट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में तर्क वितर्क होते रहे। फाइनली सितंबर में इसकी सुनवाई पूरी हो गई। जजों ने अपने जो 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 जजमेंट था उसको रिजर्व कर लिया। आज जजमेंट सुनाया गया। हालांकि वो डिटेल्ड जजमेंट अभी तक नहीं आया है, लेकिन जजमेंट सुनाया, दोनों की स्प्लिट यानी कि दोनों की अलग-अलग वर्डिक्ट आई। Hon'ble Justice Hemant gupta जो कि चंडीगढ़ से एलिवेट हुए, चंडीगढ़ से एलिवेट होते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट आए। Hon'ble Justice Hemant gupta ने ये कहा कि वो बारह, ग्यारह या बारह उन्होंने क्वेश्चंस बनाए और उनमें ये जानने की कोशिश की कि आखिर क्या होना चाहिए। Hon'ble Justice Hemant gupta का कहना है कि उन सभी क्वेश्चंस का आंसर ये बनता है कि जो कर्नाटक हाई कोर्ट का जजमेंट है उस जजमेंट में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, भारत सेकुलर देश है, भारत में, और इसलिए वो अपील डिसमिस की जाती है। दूसरे जज जज साहब सुधांशु धूलिया, जिन्होंने कर्नाटक हाई कोर्ट के जजमेंट को पलट दिया। सुधांशु धूलिया सर साहब इलाहाबाद हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हुए जिस समय उत्तराखंड बना था तो उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार, नो डाउट जब उत्तराखंड बना दो हज़ार, 2000 में, तो बीजेपी की सरकार थी। नित्यानंद स्वामी वहाँ चीफ मिनिस्टर बने थे। उन्होंने अपना एडिशनल एडवोकेट जनरल इनको अपॉइंट किया था। इसके अलावा दूसरे परिचय भी Hon'ble Justice Sudhanshu dhulia के हैं। उनके पिता भी इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे और उनके बाबा एक बड़ा अखबार चलाते थे, वो स्वतंत्रता सेनानी थे और वो कांग्रेस के टिहरी गढ़वाल में बड़े नेता थे। और वो बड़े नेता होने के नाते कर्म भूमि नाम का एक न्यूज़ पेपर चलाते थे या अखबार निकालते थे। टिहरी गढ़वाल में अंग्रेज़ों के द्वारा, यानी कि ब्रिटिश टिहरी में और जो ब्रिटिश गढ़वाल में और टिहरी का जो राजा हुआ करता था, उन दोनों ने कहते हैं बहुत प्रताड़ित किया। तो माननीय मतलब स्वतंत्रता सेनानी इनके सुधांशु धूलिया के बाबा, जो कि स्वतंत्रता सेनानी जैसे मैंने कहा, उनका नाम था भैरव दत्त धूलिया। भैरव दत्त धूलिया बड़े नेता थे, बड़े कांग्रेस के पदाधिकारी भी थे और कांग्रेस उनकी दम पर ही ऐसा कहते हैं वहाँ चलती थी। उनके बेटे इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज हुए और उनके बेटे Hon'ble Justice Sudhanshu dhulia, ये पहले एडिशनल एडवोकेट जनरल हुए, फिर सीनियर एडवोकेट, पहले एडिशनल एडवोकेट जनरल हुए, बाद में 2004 में सीनियर एडवोकेट डेजिग्नेट हुए और फिर इनका 2008 में केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, उस समय एलिवेशन हो गया। एलिवेशन होने के बाद फिर ये गुजरात हाई कोर्ट गए, गुजरात हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बने। उसके बाद अभी हाल ही में मई 2022 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट आ गए और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए। सुप्रीम कोर्ट आए थे कि कुछ ही समय में इनके पास ये पिटीशन आ गई और ये पिटीशन की सुनवाई कर रहे थे। टिहरी गढ़वाल के रहने वाले हैं, खूब सारी सर्दी वहाँ होती होगी, खूब सारे कपड़े शपड़े भी वहाँ पहने जाते होंगे, सर से लेके पैर तक ढका जाता होगा, खूब बांध कर रहते होंगे। ऐसा स्थान टिहरी गढ़वाल स्वर्णिम स्थान है टिहरी गढ़वाल, वहाँ से वो आते हैं, यानी कि वहाँ उनका पैतृक घर है। हालांकि इनकी पढ़ाई इलाहाबाद हाई इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में हुई और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के अलावा सैनिक स्कूल में हुई और फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट में ही प्रैक्टिस करने लगे। तो फिर उत्तराखंड हाई कोर्ट जब बना तो वहाँ पर शिफ्ट हो गए थे। अब इन्होंने जो भाई जो Hemant Gupta, Hon'ble Justice Hemant Gupta ने जो जजमेंट दिया वो कोई जजमेंट नहीं है एक्चुअली। वो क्या है कि जो हाई कोर्ट की रूलिंग थी, हाई कोर्ट ने जो रूलिंग दी, उस रूलिंग को उन्होंने कहा कि ये अपीलेबल नहीं है, इसकी अपील स्वीकार नहीं की जा सकती है और ये डिसमिस की जाती है। क्वेश्चंस उन्होंने बनाए, उन क्वेश्चंस को भी उन्होंने मना कर दिया कि भाई ये क्वेश्चंस जो मैंने बनाए थे या क्वेश्चंस मेरे सामने जो आए थे बहस के दौरान, उनमें मैं पाता हूँ कि जो कर्नाटक हाई कोर्ट का जजमेंट है वो जजमेंट कहीं से भी गलत नहीं है, वो ठीक है।
Hon'ble Justice Sudhanshu dhulia ने एक बात तो खूब अच्छी कही। उन्होंने कहा भाई इसको रिलीजियस चश्मे से नहीं देखा जाना चाहिए, और उन्होंने कहा कि रिलीजियस प्रैक्टिस हर जगह सब जगह लागू नहीं हो सकती, इसलिए ये जो, आ, हिजाब का इशू है इसको neither less nor more, fundamental right से कम नहीं और फंडामेंटल राइट से ज़्यादा नहीं, इसकी दृष्टि से, इससे ज़्यादा बड़ी दृष्टि से नहीं देखा जाना चाहिए। लेकिन उन्होंने कहा कि हिजाब या कपड़े पहनना ये राइट ऑफ चॉइस है, और राइट ऑफ चॉइस आर्टिकल 19(1)A और आर्टिकल 25(1, यानी कि जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांप्रदायिक स्वतंत्रता का अधिकार, पंथी स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25(1 में है, वो किसी को भी किसी भी प्रकार, प्रकार की रिलीजियस प्रैक्टिस या प्रैक्टिस का अधिकार देती है। हालांकि ये कह भी रहे हैं कि religious no not less not more religious नहीं है और ये फंडामेंटल राइट का मामला है, राइट टू चॉइस का मामला है, लेकिन ये आर्टिकल 25 का सपोर्ट भी लेते हैं, आर्टिकल 25(1 का, अ, इन्होंने हवाला दिया, आर्टिकल 19(1)A का भी हवाला दिया। आर्टिकल 19(1)A में right to speech and expression है, किसी भी व्यक्ति को किसी भी तरह से एक्सप्रेशन करने का अधिकार है और बोलने का अधिकार है। हालांकि आर्टिकल 19(2 और आर्टिकल 25 में ही ये व्यवस्था भी दे रखी है। आर्टिकल 19(2 ये कहता है कि अगर कोई लोक व्यवस्था बिगड़ रही हो, देश की सुरक्षा की समस्या आती हो देश में, और तमाम तरह के उन्होंने एक्सेप्शन दिए हैं, तो फिर आर्टिकल 19(1)A वहाँ पर लागू नहीं होता। सवाल ये है क्या लोक व्यवस्था इस तरह की अव्यवस्था करने से या कपड़े किसी भी प्रकार के पहनकर जाने से अव्यवस्था फैलती है या नहीं फैलती है, वो लोक व्यवस्था में आता है नहीं आता है, ये एक मूल प्रश्न है जो मुझे लगता है कि उनके जजमेंट सुनने को मिलेगा तो फिर वो चीज़ सामने आएगी। लेकिन इन्होंने आर्टिकल 25 का हवाला दिया। आर्टिकल 25 में भी वो पोर्शन मुझे लगता है कि नहीं पड़ा, subject to the law is in enforcement in the place, जो भी कानून, आर्टिकल 25 की स्वतंत्रता है, लेकिन स्वतंत्रता उतनी है जहां तक कानून नहीं है, लेकिन जब कानून बना हुआ है तो कानून से परे स्वतंत्रता नहीं है। तो आर्टिकल 25 की स्वतंत्रता भी कोई, कोई एब्सोल्यूट फ्रीडम नहीं है या एब्सोल्यूट फंडामेंटल राइट नहीं है, वो सब्जेक्ट टू द रिस्ट्रिक्शंस है, law in enforcement of the state. वो भी मुझे लगता है कि कुछ गड़बड़ हुआ है। Hon'ble Justice dhulia ने एक बात जिस पर बहुत जोर दिया, जो उनका कमेंट आया, मैं अभी डिटेल जजमेंट अभी आया नहीं है, इसलिए वो डिटेल जजमेंट जब आएगा तो फिर से एक बार इस पर रोशनी ज़रूर डालूंगा कि आखिर डिटेल जजमेंट में क्या है। तब तक आप लोगों के प्रश्न भी इसमें आ ही चुके होंगे। जो ये लेक्चर है, लेक्चर के नीचे बहुत सारे प्रश्न आप कर चुके होंगे और बहुत सारे आइडियाज़ भी आपको इन विषयों पर आ चुके होंगे। कुछ लोग कुरान का इंटरप्रिटेशन करेंगे तो कुछ संविधान का इंटरप्रिटेशन करेंगे, तो कुछ लोक प्रशासन का इंटरप्रिटेशन करेंगे, कुछ व्यवस्था का इंटरप्रिटेशन करेंगे और कुछ भारत में लोक व्यवस्था का इंटरप्रिटेशन करेंगे। और ऐसे करते हुए आप इसमें लिखेंगे तो अपने को उससे अपडेट मिलेगा और जब हम डिटेल जजमेंट इंटरप्रेट कर रहे होंगे तो आपके इनपुट्स बड़े काम आएंगे, ऐसा मैं आशा करता हूं कि आप ज़रूर लिखेंगे।
और इस लेक्चर को भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में सर्कुलेट करेंगे ताकि क्वेश्चंस मैं ले सकूं, क्वेश्चंस बहुत सारे आ सकें और इसमें आप एक एक्सपर्टाइज लेक्चर रिकॉर्ड किया जा सके जो पूरे देश के काम आए। Hon'ble Justice Dhulia Supreme Court के जज होते हुए उन्होंने साथ में ये कहा कि भाई ये जो इशू है वो एक तरफ तो आप कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी, जो आर्गुमेंट के दौरान भी ऐसी बातें आई थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी पढ़ाओ इस समय सरकार का फोकस है और सरकार अगर बेटी पढ़ाओ पर फोकस दे रही है तो फिर हिजाब, केवल हिजाब के आधार पर बेटी को स्कूल से रोकना, ये तो भाई समाज में एजुकेशन को रोकना है। अब इसमें सवाल ये भी पैदा होता है कि ब्लैकमेलिंग कहीं नजर आती है क्या, कि एक समाज ब्लैकमेल करता है कि हमारे जो हम मान, मानते हैं वो हमारी बात मान लो, नहीं तो वैसे भी हम बेटियों को तो पढ़ाना चाहते नहीं हैं। वो जब बेटियों को पढ़ाना नहीं चाहते हैं और आप कह रहे हो कि बेटियां पढ़ेंगी, तो फिर समाज के ठेकेदार, रिलीजन के ठेकेदार कुछ ऐसी कंडीशनें डाल दें जिससे कि बेटियों की एजुकेशन बंद हो जाए। तो दोनों में ही विन विन सिचुएशन आ सकती है। एक विन विन सिचुएशन ये आ सकती है कि अगर आप कठोर हो जाएंगे, कानून कठोर कर देंगे तो बेटियां रुक जाएंगी, स्कूल नहीं जा पाएंगी और अपने आप ये हो जाएगा कि साहब रिलीजियस प्रैक्टिस की वजह से, और रिलीजियस प्रैक्टिस ये नहीं कहती आप मदरसे में पढ़िए, क्या फ़र्क पड़ता है, माँ खूब हिजाब लगाइए, खूब ऊपर से नीचे तक बुर्का पहन कर आइए और मदरसे की एजुकेशन लीजिए, मदरसा सफिशिएंट, मोर देन सफिशिएंट है। और आज की जो आधुनिक एजुकेशन है वो, वो चूंकि ऊपर वाले की अल्लाह की एजुकेशन है, अल्लाह की एजुकेशन के आगे भारत की एजुकेशन क्या काम करेगी, ऐसा आ, समझा लेंगे। तो बच्चे स्कूल जाने के बजाय कम से कम मदरसे में आएंगे। और जो 1500 साल पहले एक दूषित विचार आज की तारीख में चल रहा है, आज की तारीख में दूषित मैं इसलिए कहता हूं, उस समय के हिसाब से हो सकता है, परिस्थितियों के हिसाब से ठीक हो, लेकिन आज समाज बहुत आगे बढ़ चुका है, संसार बहुत आगे बढ़ चुका है, इसलिए आज के हिसाब से बहुत सारे विचार इररिलेवेंट हो जाते हैं और वो दूषित माने जाएंगे। तो वो दूषित विचार कहीं ना कहीं प्रिवेल कर जाएगा, तो बच्चियां वो दूषित विचार प्रिवेल कर जाएगा और आज की आधुनिक एजुकेशन से उनको वंचित किया जा सकता है ताकि चार निकाह किए जा सकें, चौदह चौदह बच्चे किए जा सकें और जब चाहे तब तलाक दिया जा सके और उसको पैर की पैर की जूती समझकर हटाया सुटाया जा सके। दूसरी जो ये तो एक कंडीशन हो गई कि अगर आप इसको हार्डली लागू करेंगे तो हम सब स्कूल नहीं जाने देंगे, और दूसरी ये हो गई कि आप सेकुलर राज्य की बात करते हैं और ये कहते हैं कि भारत हिंदू राष्ट्र है, भारत की अपनी परंपरा है। अगर आप हिजाब को स्कूल में अलाउ कर देते हैं सोचिए, क्योंकि आप या तो मना कर देंगे तो हम बच्चे को स्कूल नहीं जाने देंगे, और अगर आप स्कूल के लिए अलाउ कर देते हैं कि हिजाब पहनकर चलो आओ पढ़ने आओ, लेकिन हिजाब पहनो या कुछ भी पहनो आओ पढ़ो तो कम से कम पढ़ो बढ़ो तो कम से कम, तो फिर ऐसी सिचुएशन में हमारी रिलीजियस जीत हो जाएगी और हम ये बता पाएंगे कि देखो संसार में कैसा चल रहा है। टोपी लगाकर मर्जी हो स्कूल में जाएं। अब देखने में आएगा कि भविष्य में टोपी लगाने से तो कोई फर्क पड़ता नहीं है, जालीदार टोपी लगाकर कोई भी अदालत में भी प्रैक्टिस कर सकता है, जालीदार टोपी लगाकर कहीं भी वो सरकारी दफ्तर में काम कर सकता है, जालीदार टोपी लगाकर वो आ, कुछ भी रोड पर भी चल, रोड पर तो चलता ही चलता है। नमाज अजान के समय की बात अलग बात तो होती है, वो तो लगाना कंपलसरी होता है, लेकिन अगर हमारी मैटर ऑफ चॉइस है तो आपकी यूनिफॉर्म हमने पहन के रखी है और टोपी लगाकर घूमेंगे, वो जालीदार गमछा पहनकर घूमेंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है। या जो पट्टा जिसको जिसको आप भगवा पट्टा कहते हैं, भगवा पट्टा पहनकर घूमेंगे, सर में मुरेठी बांधेंगे, राजस्थानी जूते पहनेंगे और बढ़िया बढ़िया धोती कुर्ता पहनकर स्कूल में जाएंगे, किसी को क्या समस्या हो सकती है। या अदालत में धोती कुर्ता पहन के जाएंगे और अदालत में आपका काला कोट काला पैंट आपने बता रखा है, बैंड बता रखी है, व्हाइट शर्ट बता रखी है, वो तो पहन के जाएंगे। इसके अलावा अगर सर में टोपी लगाकर जाएंगे तो आपको क्या समस्या हो सकती है। अगर आप हमारी प्रैक्टिस, हमारी ये चाहते हैं कि हम आधुनिक समाज में आएँ और हम प्रैक्टिस कर सकें, तो फिर उनकी कंडीशन ये है कि आप उनको टोपी अलाउ कर दीजिए या जो रिलीजियस प्रैक्टिस है वो अलाउ कर दीजिए। इसी प्रकार हिजाब अलाउ कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि लड़कियां पढ़ें तो फिर जैसे हम बता रहे हैं वैसे अनुमति दीजिए। ये ब्लैकमेलिंग 100% ब्लैकमेलिंग है जो मेरी नज़र में हो सकता है ऑनरेबल जजेस ने इस पर कुछ और देखा हो, लेकिन समाज लगातार जिस बात को लेकर, मतलब जो जो पिटिशनर्स थे वो पिटिशनर लगातार जो कोर्ट के सामने कह रहे थे कि साहब आप बताइए कि एक तरफ बेटी बचाओ बेटी बेटी पढ़ाओ की बात कर रहे हैं और एक तरफ आप बेटियों को रोक रहे हैं। आप बेटियों की एजुकेट करने से रोक रहे हैं, बेटियों को एजुकेशन रोक रहे हैं। Hon'ble Justice Dhulia ने भी ये बात स्वीकार की और उन्होंने कहा कि भाई बेटियों को पढ़ाने का अधिकार फंडामेंटल, पढ़ने का अधिकार फंडामेंटल राइट है। इस फंडामेंटल राइट के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जा सकता। और जो गवर्नमेंट ऑर्डर कर्नाटक सरकार ने किया है स्कूल यूनिफॉर्म को लेकर, वो गवर्नमेंट ऑर्डर ही अवैधानिक है। अब गवर्नमेंट ऑर्डर अवैधानिक है, स्कूल के जो ऑर्डर्स हैं, स्कूल के जो ड्रेस कोड है वो अवैधानिक है। क्यों? क्योंकि आप इसको रोक नहीं सकते। ये फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 19(1) ए में, आर्टिकल 21 में, right to life and personal liberty. Personal liberty है, कैसे भी पहनकर घूमेंगे, किसी भी स्थिति में घूमेंगे। आपको क्या, आपको हमारे ब्रेन को देखना है, मतलब स्टूडेंट के ब्रेन को देखना है या स्टूडेंट के पहनावे को देखना है। अगर आप पहनावे को लेकर रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं तो ये फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन है, और अगर पहनावा किसी ने कोई रिलीजन के साथ जोड़ के रखा है तो ये रिलीजियस राइट का भी उल्लंघन है।
इसके अतिरिक्त एजुकेशन फंडामेंटल राइट है, right to article 21 capital A, और राइट टू एजुकेशन अगर फंडामेंटल राइट है तो वो प्रिवेल करेगा यूनिफॉर्म के ऊपर। ये Hon'ble Justice Dhulia का कहना है। हालांकि उनके बाबा स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने बड़ा योगदान किया होगा, कांग्रेस के बड़े सदस्य रहे, कांग्रेस के बड़े प्रणेता टिहरी गढ़वाल में रहे। ये Hon'ble Justice Dhulia, Hon'ble Justice Hemant Gupta दोनों ने अपने अपने हिसाब से अपनी अपनी रीजनिंग लगाते हुए जजमेंट किया है। निश्चित रूप से ये जजमेंट एक डिफंक्टेड जजमेंट है, बाइंडिंग नेचर का नहीं होगा। हालांकि दोनों ने ऑर्डर किए हैं तो ये बाइंडिंग नेचर का नहीं होगा। अब तीन जजों की बेंच में जाएगा और या फिर पांच जजों की बेंच में जाएगा मैटर, क्योंकि पांच जजों की बेंच के लिए पहले ही सुनवाई के लिए कहा जा रहा था कि पांच जजों की बेंच आ, में इसको भेज दिया जाए, लेकिन इन दोनों जजेस ने कहा उसकी आवश्यकता नहीं है और अभी ये इतना बड़ा मैटर नहीं हुआ है कि वो पांच जजों की बेंच लायक हो। अब इस पर पांच जजों की बेंच बनेगी और वो बेंच बनाने वाले, अब मुझे लगता है जब तक ये प्रोसीजर पूरा होगा तब तक Hon'ble Justice Chandrachud chief justice बन चुके होंगे और ऑनरेबल चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ उस पर कमिट वो बनाएंगे, बेंच बनाएंगे, या फिर हो सकता है कि Hon'ble Justice U U Lalit ही बेंच बना जाए, वो तो भविष्य में आगे दिखाई देगा। और मैं इसका इंटरप्रिटेशन निश्चित रूप से इसका डिटेल जजमेंट पढ़ने के बाद कहूँगा। अभी तो Hon'ble Justice Sudhanshu Dhulia के प्राइमरी स्टेटमेंट जो जजमेंट उन्होंने दिया है, ऑपरेटिव पार्ट जो बताया है, उसमें प्राइमरी जजमेंट या प्राइमरी स्टेटमेंट के आधार पर मैंने ये इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश करी। Hon'ble Justice Hemant Gupta ने भी जो प्राइमरी अपना जजमेंट दिया है, स्टेटमेंट दिया है, उसके आधार पर मैंने आपको बताने की कोशिश की आखिर क्या पूरा माजरा है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।